नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके सामने डिस्कशन करूंगा आ, एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो फ्यूचर में अच्छा खासा ग्रोथ होने के पोटेंशियल रखते हैं। आ, तो क्योंकि इस कंपनी के ऊपर जो बिजनेस है, मतलब इस कंपनी जो बिजनेस कर रहा है वो बिजनेस फ्यूचर में सबसे ज़्यादा डिमांडेबल होने वाला है, क्योंकि गवर्नमेंट भी फोकस रखे हैं ग्रीन एनर्जी और क्लीन एनर्जी के ऊपर। तो देखिए इस कंपनी ग्रीन और क्लीन दोनों एनर्जी के ऊपर काम कर रहे हैं। तो इस कंपनी का जो प्रोजेक्ट है उसके बारे में डिस्कशन करूंगा और इसका जो फ्यूचर है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, किस बेसिस में कंपनी काम कर रहा है, किस तरीके से वो फंडामेंटल और फाइनेंशियली ग्रोथ कर रहा है, उस बेसिस में कंपनी का कितना ग्रोथ होने वाला है, सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो इस वीडियो को इन डेप्थ देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा और TELEGRAM को भी ज्वाइन कर सकते हैं। फ्यूचर में आपको आ, कोई भी स्विंग ट्रेडिंग करना है, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करना है, उसके लिए आपको TELEGRAM में ज्वाइन करना पड़ेगा। तो चलो देख लेते हैं आज के कंपनी कौन सा है जहाँ पे आपको कितना स्ट्रेंथ मिल सकता है। देखिए सबसे पहले बता दूं कंपनी का जो बिजनेस मॉडल्स है वो आप देखेंगे तो हाइड्रो प्रोजेक्ट, साथ ही साथ सोलर प्रोजेक्ट एंड देखा जाए तो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के ऊपर भी कंपनी काम कर रहा है। तो तीनों के प्रोजेक्ट ही कंपनी के ऊपर ग्रीन, ग्रीन और क्लीन, क्लीन एनर्जी के ऊपर दर्शाते हैं। तो इसका मतलब कंपनी का जो प्रोजेक्ट है अपकमिंग कुछ ईयर्स में कंपनी को अच्छा खासा ग्रोथ मिलने वाला है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट बहुत तेजी से ग्रोथ करने वाला है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट गवर्नमेंट भी फोकस रखे हैं कि कोई भी कंट्रीज के अगर ग्रोथ कराना है तो इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम करना पड़ेगा। दूसरी बात, ग्लोबली इम्पैक्ट को, ग्लोबली जो, जो जिस तरीके से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है तो उसके ग्लोबल के जो, जो प्रदूषण हो रहा है तो उसको कम करने के लिए इस तरीके से प्रोजेक्ट को करना पड़ेगा। तो कंपनी ने देखिए साथ ही साथ कंपनी क्या किया, कंपनी साथ ही साथ आप देखेंगे तो विंड प्रोजेक्ट, इसका मतलब सोलर एनर्जी के साथ साथ विंड प्रोजेक्ट के साथ साथ हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के साथ साथ कंपनी देखा जाए तो सारे के सारे ग्रीन और क्लीन एनर्जी, इस सारे प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी काम कर रहा है। कंपनी का जो प्रोजेक्ट है आप ध्यान से देखेंगे तो कंपनी यहाँ पे देख सकते हैं operating capacity enhance by 44% 2 gigawatt. तो कंपनी ने 2023 के फाइनेंशियल ईयर में कंपनी बता रहा है टोटल 2 गीगावाट का पावर कंपनी यहाँ पे इनहेंस कर चुके हैं। कंपनी इतने पावर जनरेट कर चुके हैं। सेकेंड हाईएस्ट आप देख सकते हैं ऑपरेटिंग ईबिटा मार्जिन कंपनी बना चुके हैं इस बार। साथ ही साथ company largest single location BESS project 1 gigawatt का कंपनी खुद कर चुके हैं। तो आपको बता दूं बीईएसएस क्या होते हैं। बीईएसएस का मतलब है बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम। तो बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम के ऊपर भी कंपनी अच्छा खासा काम किया और वो भी कितना 1 गीगावाट का। तो साथ ही साथ आप देखेंगे तो हाइड्रो पंप स्टोरेज के ऊपर भी 2.4 गीगा, गीगा हर्ट्ज का कंपनी टोटल जनरेट किया। साथ ही साथ कंपनी India largest commercial scale hydrogen project. तो इसका मतलब कंपनी हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के ऊपर भी इंडिया के सबसे ज़्यादा और सबसे बड़ा हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी काम कर रहा है। तो जो फ्यूचर में बहुत तेज़ी से ग्रोथ होने वाला एक सेक्टर होगा, क्योंकि हाइड्रोजन प्रोजेक्ट करने का मेन मकसद है अगर यहाँ पे पॉल्यूशन नहीं होता। हाइड्रोजन प्रोजेक्ट में देखिए हाइड्रोजन का जो प्रोजेक्ट है वो मतलब इस पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए बहुत काम आएगा, क्योंकि हाइड्रोजन जब ऑक्सीजन के साथ मिसे मतलब घुल मिलेंगे तो वाटर कैलकुलेशन आ जाएगा। तो हम लोग छोट जब छोटे थे तब स्कूल में यही पढ़ते थे कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों मिलेंगे तो मतलब पानी हो जाएगा, मतलब वाटर हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर पॉल्यूशन कम करने के लिए कंपनी प्रोजेक्ट करे तो बहुत अच्छी बात है। साथ ही साथ कंपनी देखिए पीएलआई जो स्कीम है गवर्नमेंट का, सोलर प्रोजेक्ट का, उस उस स्कीम में भी कंपनी का नाम दाखिल करा चुके हैं, जहाँ पे जब पीएलआई स्कीम कंपनी को मिलेगा और भी अच्छा खासा कंपनी काम कर पाएंगे। तो कंपनी डिवीजन वाइज देखा जाए तो पावर जनरेशन मतलब जनरेट करने के लिए कंपनी कौन सा कौन सा प्रोजेक्ट कितने काम कर रहे हैं। देखिए अभी भी कंपनी का 3.9 गीगावाट टोटली 39% कंपनी का थर्मल पावर के माध्यम से ही जनरेट होते हैं। उसके बाद देखिए सोलर प्रोजेक्ट में कितना, सिर्फ के सिर्फ सेवन परसेंट, पॉइंट सेवन गीगावाट। और उसके बाद देखिए कंपनी के ऊपर हाइड्रोजन प्रोजेक्ट जो जो अच्छा खासा ग्रोथ कर रहा है, जो प्रोजेक्ट में कंपनी 1.6 गीगावाट का टोटल 17% का यहाँ पे ग्रोथ हुआ। उसके बाद विंड प्रोजेक्ट यहाँ पे 3.69 गीगावाट का यहाँ पे टोटल कैपेसिटी इंक्रीज हुआ। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी का हाइड्रोजन प्रोजेक्ट अच्छा खासा ग्रोथ हुआ, तो हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी अच्छा खासा फोकस रखे। तो कंपनी बैटरी स्टोरेज के हिसाब से कंपनी 1.0 गीगा गीगावाट हर्स का टोटल यहाँ पे कैपेसिटी किया। उसके साथ यहाँ पे देखिए हाइड्रो पंप स्टोरेज, इस प्रोजेक्ट में कंपनी का बहुत अच्छा खासा काम यहाँ पे हो रहा है। तो कंपनी यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन हाइड्रोजन और सोलर मैन्युफैक्चरिंग, इस दोनों प्रोजेक्ट में कितना मेगावाट कंपनी पावर जनरेट कर रहा है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस, इतने सारे चीज़ दिखाने का जो मेन मकसद है, मेरे कहने का जो मेन मकसद है, कंपनी जिस जिस प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं वो प्रोजेक्ट कंपनी को अच्छा खासा फ्यूचर में ग्रोथ दे सकते हैं। अगर स्टेट वाइज दिखा दूँ तो कंपनी देखिए राजस्थान में, साथ ही साथ आप देखेंगे तेलंगाना, महाराष्ट्र, तो इस तरीके से बड़े-बड़े स्टेट में कंपनी काम कर रहे हैं। तो कंपनी सिर्फ इंडिया के कहाँ कहाँ पे है और कहाँ कहाँ पे कंपनी पावर जनरेट कर रहा है वो भी देख सकते हैं। यहाँ पे हिमाचल प्रदेश है, साथ ही साथ पंजाब है, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, मध्य प्रदेश। तो इस कुछ मतलब स्टेट में कंपनी अभी काम कर रहा है खुद का। तो कंपनी का जो ग्रोथ है वो किस बेसिस में हो रहा है वो आप देख सकते हैं। अभी फिलहाल के लिए सारे पॉइंट्स मैं आपके साथ तो शेयर कर चुका हूँ। अभी कंपनीज के फाइनेंशियल डिटेल्स के बारे में बात करूँ तो कंपनी का फाइनेंशियल डिटेल्स देखने से पहले कंपनी का नाम देख लीजिए। कंपनी का नाम है जेएसडब्ल्यू एनर्जी लिमिटेड। कंपनी अभी देखा जाए तो कंपनी बा, बहुत बार बोनस इशू किया। कंपनी के जो बोनस इशू है आप देखेंगे तो कंपनी पहले भी बोनस दिया था, उसके चलते कंपनी का प्राइस रेंज अभी भी 260 के आसपास देखने को मिला। कंपनी आज तक स्प्लिट नहीं किया, कंपनी डिविडेंड भी दिया। कंपनी का P ratio industries P ratio से कम है। Return of equity, return of capital employed उतना तेजी से ग्रोथ नहीं किया। कंपनी का जो होल्डिंग है प्रोमोटर का वो 74% के आसपास है, उनमें से 13% प्लेजिंग है। तो कंपनी के डेप्थ ऑफ इक्विटी के बारे में बात करूँ तो 1.34 के आसपास है। इसका मतलब कंपनी ने हाई डेप्थ लेकर रखा। 1400 करोड़ के आसपास कंपनी ने प्रॉफिट किया। कंपनी का मार्केट कैप के हिसाब से कंपनी के जो प्रॉफिट रेशियो है मुझे उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिला। अगर कंपनी के मैं पैग रेशियो के बारे में बात करूँ तो वैल्यूएशन के हिसाब से ठीक है। कंपनी के क्विक रेशियो खराब सिचुएशन में है। हमेशा क्विक रेशियो 1% के ऊपर होना चाहिए था, यहाँ पे तो 1% के नीचे है, तो एक वीकनेस देखने को मिला है। अगर कंपनी के मैं प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करूँ तो कंपनी इस बार सबसे ज़्यादा सेल्स किए, तो पिछले बार के तुलना से कंपनी का सेल्स यहाँ पे दुगना बढ़ चुके हैं, सॉरी दुगना नहीं, दो हज़ार करोड़ के आसपास बढ़ चुके हैं। तो कंपनी एक्सपेंस को भी मेंटेन करने के बाद कंपनी प्रॉफिट मार्जिन को भी यहाँ पे दिखाया। तो कंपनी का नेट प्रॉफिट जो है वो पिछले बार 1700 करोड़ के आसपास था, इस बार 1400 करोड़ के आसपास देखने को मिला। इसका मतलब कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन करता है, इसलिए कंपनी आपको अच्छा खासा रिटर्न भी दिया। 10 साल में 20%, 5 साल में 30%, 3 साल में सत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट के आसपास और एक साल में 25% के आसपास। तो ओवरऑल बात करूँ अच्छा खासा रिटर्न मिला। तो कंपनी के सेल्स ग्रोथ में उतना ज़्यादा धमाका परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिला। प्रॉफिट ग्रोथ में कुछ खासियत है, जैसे 5 साल में 98% का प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिला है। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी के जो ग्रोथ है वो धीरे धीरे करके अच्छा खासा लेवल में आपको देखने को मिला है। तो share, share capital, share reserve के बारे में बात करूँ तो रिजर्व के बारे में बात करूँ तो कंपनी के जो रिजर्व है वो लगातार लगातार इंक्रीज होता गया। तो रिजर्व के बारे में बात करूँ तो सोलह हज़ार आठ नौ सौ करोड़ के आसपास रिजर्व देखने को मिला। और कंपनी के बोरिंग्स के बारे में बात करूँ, कंपनी का कर्जा भी बढ़ते गया। तो मुझे यहाँ पे थोड़ा सा वीक नहीं, ज़्यादा वीकनेस देखने को मिला। कंपनी इस बार बहुत ज़्यादा कर्जा ले लिया, करीबन पच्चीस हज़ार करोड़ आज तक की सबसे ज़्यादा कर्जा है। कंपनी का जो रिजर्व है उससे कई गुना ज़्यादा कंपनी का कर्जा बन गया। तो कंपनी का फिक्स एसेट परचेज में भी देखिए तो पच्चीस हज़ार करोड़ देखने को मिला। मेरे हिसाब से कंपनी ने जो रिजर्व कर्जा लिया उस कर्जे से कंपनी फिक्स एसेट को परचेज किया। अभी कंपनी के कैपिटल वर्किंग प्रोसेस में देखें तो कंपनी इस बार साढ़े चार हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा कंपनी कुछ प्रोसेसिंग में पैसा लगाया, कुछ वर्किंग प्रोसेसिंग में पैसा लगाया। इसका मतलब कंपनी में अपकमिंग सीजन में ग्रोथ ऑब्वियसली देखने को मिल सकता है। तो कंपनी के कैश फ्लो के बारे में बात करूँ तो जो पॉइंट्स मैं आपको हमेशा दिखाता रहता हूँ वो है कंपनी का फिक्स एसेट परचेज। देखिए मैं पहले ही बोल चुका हूँ, कंपनी जो एसेट है इस बार अच्छा खासा परचेज किया साढ़े चार हज़ार करोड़ के आसपास, और उस हिसाब से कंपनी कर्जा भी बहुत ज़्यादा ले लिया। अगर बोरिंग्स के बारे में बात करूँ तो इस बार 9,700 करोड़ के आसपास बोरिंग्स देखने को मिला और कंपनी पिछले जो बोरिंग्स था उसको मिटा भी दिया। इस बार कंपनी साढ़े नौ सौ करोड़ के आसपास कर्जा मिटाया है, तभी भी कर्जा बाकी है, तो उस हिसाब से कंपनी काम कर रहा है। तो देखिए ऑपरेटर के प्रोमोटर के बाद एफ I S और डी एस के पास भी उतना ही होल्डिंग है जो पहले था। तो इसका मतलब किसी व्यक्ति ने इस कंपनी के ऊपर होल्डिंग डिक्रीज नहीं किया। क्यों करेंगे? क्योंकि जिस कंपनी ने यहाँ पे इतने शानदार रिटर्न दिया उसके ऊपर हर कोई टिके रहेंगे। और फिर भी कंपनी में वीकनेस है, मगर इतना बड़ा वीकनेस नहीं है जो कंपनी को डुबा सके। तो रही बात कंपनी के चार्ट पैटर्न का, तो आप ध्यान से देखिएगा, मैं चार्ट पैटर्न आपको मेंशन भी किया था और मैं आपको एक एंटी लेवल भी आपको बोला था कि कंपनी की एक रेंज बाउंड यहाँ पे ट्रेड हो रहा है। रेंज बाउंड का मतलब क्या है? कंपनी देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ से कंपनी एक बार रिटेस्ट किया, उसके बाद ऊपर गया, फिर से यहाँ पे देखिए थोड़ा सा होल्ड करने के बाद फिर से नीचे आया, फिर से वही सपोर्ट को टेस्ट किया और फिर से वही रेजिस्टेंस, फिर से एक बार सपोर्ट को टेस्ट किया, फिर से वो देखिए वॉल्यूम कर रहे हैं, मेरे हिसाब से फिर से ऊपर जाएगा और इस रेजिस्टेंस को वो टेस्ट करेगा। मैं यहाँ पे आपको एक एंटी लेवल TELEGRAM में दिया था और मेरे हिसाब से अगर इस रेंज से अगर टॉप लेवल तक अगर टारगेट मिले तो अराउंड फोर्टी परसेंट का टारगेट मिल सकता है। तो आप कहेंगे सर कितने दिनों में मिलेगा, इसका कोई गारंटी नहीं होता। तो देखिए यहाँ से अगर यहाँ से मैं यहाँ तक देखूँ तो कितने दिनों में मिला, फटाफट मिल गया। तो सिर्फ के सिर्फ कुछ ही कुछ ही दिनों में अराउंड सेवेंटी, सेवेंटी सेवन डेज में मिल गया। और अगर यहाँ से मैं यहाँ तक दिखा दूँ तो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, करीबन करीबन यहाँ पे जो टारगेट मिला सेवेंटी डेज में, तो फिर से एक बार सेवेंटी डेज के आसपास मिलने के चांसेस हो सकते हैं। तो कंपनी में अपकमिंग कुछ ईयर्स में अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल सकता है, तो उस हिसाब से काम करिएगा, उस हिसाब से स्टडी करिएगा। मेरा काम था आपको इस कंपनी के डिटेल्स दिखाना, मेरा काम ये नहीं था कि आपको मैं रिकमेंड करूँ कि कल जाके इस कंपनी के ऊपर निवेश कर दीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके से नया स्टॉक लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।